Central Bank of India saving account opening online. दोस्तों, अगर आपने भी अपना एक saving account Central Bank of India के अंदर ओपन करा रखा है या एक न्यू अकाउंट आप central bank of India के अंदर ओपन कराना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में हमने आपको बताया कि अगर आप यहाँ पे एक सेविंग अकाउंट सेंट्रल बैंक के अंदर ओपन कराते हैं तो आपको क्या क्या बेनिफिट्स मिल जाती है, आपको क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं, अकाउंट ओपन कराने के क्या क्या प्रोसेस होते हैं, अकाउंट ओपन कराने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होते हैं, अकाउंट के अंदर आपसे कितने फीस ली जाती है, कितनी सर्विसेज चार्जेस लिए जाते हैं, कितने आपसे हिडन चार्जेस लिए जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको बैंकिंग से जुड़ी अपडेट सबसे पहले आप तक मिल सके। तो सबसे पहले आपको Central Bank of India saving account के Minimum Balance And Charges देखने के लिए, सर्विस एंड फीस देखने के लिए आपको सेंट्रल बैंक के ऑफिशियल पोर्टल पर आना होगा, जिसका लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जिससे आप डायरेक्ट सेंट्रल बैंक के Minimum Balance And Charges के पोर्टल पर पहुंच जाएंगे। आपको यहाँ पे थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कर लेना है। स्क्रॉल करने के बाद सबसे पहले आपको मिल जाएगा होम सेविंग सेफ अकाउंट, मतलब कि एच एस एस, जो आपके सेंट्रल बैंक के अंदर सबसे बेहतरीन सेविंग अकाउंट है। आप इस अकाउंट को ओपन करा सकते हैं। नेक्स्ट में आपको मिल जाता है who can open the account. तो सबसे पहले आप यहाँ पे सिंगल अकाउंट ओपन करा सकते हैं। सिंगल अकाउंट ओपन कराने के लिए इंडिविजुअल होना जरूरी है। सेकंड में आप यहाँ पे अपना ज्वाइंट अकाउंट भी ओपन करा सकते हैं। फिर से थर्ड में आपको यहाँ पे माइनर अकाउंट का भी ऑप्शन मिल जाता है। माइनर अकाउंट अपने अपने पेरेंट्स के साथ यहाँ पे ज्वाइंट करा सकते हैं, जिसको आप भी अपने अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको माइनर अकाउंट ओपन कराने के लिए कम से कम आपकी ये जो है दस साल से ज़्यादा होनी चाहिए, तब भी आप अपने पेरेंट्स के साथ ज्वाइंट माइनर अकाउंट ओपन करा सकते हैं। इस बैंक के अंदर आपको ब्लाइंड पर्सन मतलब अंधे व्यक्ति का भी अकाउंट ओपन किया जाता है, इलिटरेट अनपढ़ व्यक्ति का भी अकाउंट ओपन किया जाता है। इसमें आपको हिंदू इंडिविजुअल फैमिली की भी ऑप्शन मिल जाती है। फिर से आपके यहाँ पे नॉन रेसिडेंट मतलब कि जो यहाँ के निवासी नहीं है वो भी अपने सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में अकाउंट ओपन करा सकते हैं। यहाँ पे फिर से आपको एसोसिएशन क्लब सोसाइटी वाले भी अपने सोसाइटी के नाम से या क्लब के नाम से या एसोसिएशन के नाम से अपना अकाउंट ओपन करा सकते हैं। फिर से आपके यहाँ पे अपने ट्रस्ट के लिए भी एक अकाउंट ओपन करा सकते हैं। ऐसे ही करके आपको बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शन मिल जाते हैं जो कि आप एक बार यहाँ पे देख लेंगे। फिर यहाँ पे हम बात करते हैं अकाउंट ओपन कराने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होते हैं। तो सबसे पहले या तो आपको पासपोर्ट देना होते हैं या ड्राइविंग लाइसेंस देना होते हैं या फिर से आपको अपने आधार कार्ड देना होते हैं। अगेन आपको यहाँ पे वोटर कार्ड का भी ऑप्शन मिल जाता है। फिर से आपको यहाँ पे जॉब कार्ड का भी ऑप्शन मिल जाता है। नरेगा के द्वारा अगर आपने अपना जॉब कार्ड बनवा रखा है उसे भी आप अपना अकाउंट ओपन करा सकते हैं। फिर से आपको एक और ऑप्शन मिल जाता है the letter issue by the national population register containing detail of your name and address, मतलब कि एक ऐसा प्रमाण पत्र जिसमें आपका नेम और एड्रेस डिटेल उपलब्ध हो, तो आप उस सर्टिफिकेट से भी अपना अकाउंट ओपन करा सकते हैं। फिर से आपको यहाँ पे पैन कार्ड का भी ऑप्शन मिल जाता है, आप अपना पैन कार्ड से भी अपना अकाउंट ओपन करा सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे Minimum Balance रिक्वायरमेंट की बात करते हैं दोस्तों, जो यहाँ पे मेट्रो यानी अर्बन ब्रांच से बिलोंग करते हैं उनको अपने अकाउंट में दो हज़ार रुपया मेंटेन करके रखनी पड़ती है। वहीं जो सेमी यानी अर्बन ब्रांच से बिलोंग करते हैं उनको अपने अकाउंट में एक हज़ार रुपये मेंटेन करके रखने होते हैं। वहीं जो रूरल ब्रांचेज यानी गांव से बिलोंग करते हैं उनको अपने अकाउंट में पाँच सौ रुपया मेंटेन करके रखने होते हैं। अगेन हम यहाँ पे बात करते हैं charges for non maintenance of the minimum balance. अगर आप अपने अकाउंट में बैलेंस मेंटेन करके नहीं रखते हैं तो आपसे कितनी चार्ज ली जाती है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम रूरल ब्रांच के लिए बात करते हैं। जो अपने अकाउंट में ढाई सौ और पाँच सौ के बीच में पैसे मेंटेन करके रखते हैं उनसे तीस रुपया पर क्वार्टर यानी छः मंथ में चार्ज की जाती है। वहीं बात करें जो ढाई सौ से भी नीचे रखते हैं उनको जो है अपने अकाउंट में नॉन मेंटेनेंस बैलेंस के लिए साठ रुपया प्रति छः मंथ पे आपको चार्ज देने पड़ते हैं। अगेन हम यहाँ पे सेमी अर्बन ब्रांचेज के लिए बात करें जो अपने अकाउंट में 500 से ज़्यादा और 1000 से कम रखते हैं उनको जो है चार्ज के रूप में साठ रुपया प्रति छः मंथ में देने होते हैं। फिर से जो अपने अकाउंट में 500 से भी कम रुपए रखते हैं उनको एक सौ बीस रुपया छः मंथ में अपने बैंक को चार्ज देने पड़ते हैं। वहीं हम यहाँ पे अर्बन ब्रांचेज की बात करें जो अपने अकाउंट में एक हज़ार से ज़्यादा और 2000 से कम रखते हैं उनको जो है यहाँ पे चार्ज के रूप में सौ रुपया प्रति छः मंथ में देने पड़ते हैं। वहीं जो एक हज़ार से नीचे अपने बैलेंस मेंटेन करके रखते हैं उनको एक सौ अस्सी रुपया छः मंथ में अपने बैंक को चार्ज देने पड़ते हैं। वहीं यहाँ पे जो मेट्रो स्टेशन से बिलोंग करते हैं, मेट्रो ब्रांचेज से बिलोंग करते हैं, अगर वो अपने अकाउंट में एक हज़ार से ज़्यादा और दो हज़ार से कम रुपए रखते हैं तो उनको अपने बैंक को डेढ़ सौ रुपये चार्ज के रूप में देने पड़ते हैं। वहीं जो एक हज़ार से भी कम रुपए रखते हैं उनको दो सौ चालीस रुपये अपने बैंक को चार्ज के रूप में देने पड़ते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सेंट्रल बैंक दो प्रकार की चेकबुक इश्यू करती है। सबसे पहले होता है M I C R cheques and second होता है non M I C R cheque. जो M I C R cheques में आपको सेंट्रल बैंक के द्वारा बीस पन्ने का चेकबुक एक साल के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किया जाता है। वहीं अगर आप बीस पन्ने से ज़्यादा की चेकबुक रिक्वायर करते हैं तो आपको यहाँ पे प्रति पन्ना तीन रुपये आपसे बैंक चार्ज करती है। अगेन हम यहाँ पे non M I C R chequebook की बात करें तो दोस्तों आपको जो है बीस पन्ने का चेकबुक यहाँ पे भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाता है। अगर आपको बीस पन्ने से ज़्यादा की चेकबुक की रिक्वायरमेंट होती है तो आपको यहाँ पे प्रत्येक पन्ना चार रुपया चेकबुक के लिए आपसे बैंक आपसे चार्ज करती है। आगे ना मैं यहाँ पे विड्रॉल यानी निकासी की बात करें तो दोस्तों अपने ब्रांच में आप चेकबुक के द्वारा विड्रॉल कर सकते हैं, विड्रॉल स्लिप के द्वारा विड्रॉल कर सकते हैं, एटीएम के द्वारा विड्रॉल कर सकते हैं। अगेन हम यहाँ पे इंटरेस्ट रेट की बात करें तो दोस्तों अगर आप अपने अकाउंट में 10 लाख से ज़्यादा पैसे मेंटेन करके रखते हैं तो आपको सेंट्रल बैंक के द्वारा दो पॉइंट नब्बे पैसे का प्रति सालाना ब्याज जोड़ के आपके बैंक में दी जाती है। आगे यहाँ पे नॉमिनी फैसिलिटी की बात करें तो दोस्तों इस अकाउंट के अंदर हमें नॉमिनी फैसिलिटी मिल जाती है। अगर आप अपने परिवार में किसी को भी नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो आसानी से आप यहाँ पे अपना नॉमिनी ऐड कर सकते हैं। अदर फैसिलिटेशन की बात करें, अदर फैसिलिटी की बात करें तो दोस्तों आपको चेक कलेक्शन का ऑप्शन मिल जाता है, स्टॉप पेमेंट का ऑप्शन मिल जाता है, स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन का ऑप्शन मिल जाता है, इसमें आपको इंटरनेट बैंकिंग का ऑप्शन मिल जाता है, safe deposit and wealth facility का ऑप्शन मिल जाता है, एसएमएस अलर्ट का ऑप्शन मिल जाता है। चाहे आप पैसे अपने अकाउंट में जमा करें या निकासी करें, उस दोनों के एसएमएस आपको यहाँ पे अलर्ट मिल जाता है। उसके बाद ईसीएस मतलब कि वही क्रेडिट और डिपॉजिट दोनों की फैसिलिटी की यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाती है। तो दोस्तों अगर यहाँ पे आपको वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें ताकि आपको बैंकिंग से जुड़ी अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँच सके।